Jio Fiber versus Jio Air Fiber. Jio Fiber आपको पहले से ही देखने को मिलता है, बट अब नया आ चुका है Jio AirFiber, जो कि थोड़ा सा अलग होने वाला है, बट ओवरऑल आपको थोड़ा सेम सेम देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं Jio Fiber बढ़िया होने वाला है या फिर Jio AirFiber बढ़िया होने वाला है, कौन सा सस्ता पड़ने वाला है, किसके अंदर आपको ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेंगे, किसके अंदर आपको ज्यादा इंटरनेट या फिर Speed ज्यादा देखने को मिलेगी, और ओवरऑल आपके लिए कौन सा बढ़िया होने वाला है। फर्स्ट Installation, सबसे पहले बात करते हैं Jio Fiber और एयर फाइबर के अंदर आपको Installation कितने चार्ज भरने पड़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Jio Fiber के Installation चार्ज के बारे में। तो इसके अंदर आपको पंद्रह सौ रुपए भरने पड़ेंगे Installation के लिए, जिसमें से पांच सौ रुपए यहाँ पर रिफंडेबल भी होने वाले हैं। अगर आप यहाँ पर सेट टॉप बॉक्स लेना चाहते हो तो यहाँ पर आपको हजार रुपए अलग से भरने पड़ेंगे, जो कि रिफंडेबल होने वाले हैं, बट आपको एक मंथ के अंदर उसको बंद करवाना पड़ेगा, उसके बाद ये रिफंडेबल नहीं होने वाले हैं। तो यहाँ पर थोड़े से ज्यादा रुपए आपको देखने को मिलते हैं, बट यहीं पर आपको इसका पोस्ट पेड देखने को मिलता है, जहां पर आपको फ्री में Installation देखने को मिलेगा। साथ ही में इसके लाइट Plan भी आ चुके हैं, तो यहाँ पर इसका अलग से देखने को मिलता है। अभी बात करते हैं Jio AirFiber के Installation चार्ज के बारे में। सौ रुपए यहाँ पर आपको बुकिंग के भरने पड़ेंगे, जो कि आपके रिचार्ज के अंदर एडजस्ट होने वाले हैं, और हजार रुपए आपको Installation के लिए भरने पड़ेंगे अगर आप यहाँ पर छह मंथ का रिचार्ज कराते हैं। बट आप यहाँ पर एक मंथ का रिचार्ज करवाते हैं तो जो भी आपके हजार रुपए लगे थे वो यहाँ पर नहीं लगने वाले हैं, यानी कि बिल्कुल फ्री में हो जाएगा, बट आपको पूरे एक साल के रुपए भरने पड़ेंगे। सेकंड चार्जेस, अगर मैं यहाँ पर इसके चार्ज की बात करूं तो यहाँ पर दोनों के अंदर आपको जीएसटी भरना पड़ेगा, क्योंकि जो भी आपको इसको रिचार्ज देखने को मिलते हैं इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा जीएसटी को ऐड कर देना है, उसके बाद आपको इसका फाइनल प्राइस देखने को मिलने वाला है। इसके साथ आप चाहे तो इन दोनों का डीटीएच रिचार्ज भी करवा सकते हैं, कुछ के अंदर आपको फ्री में भी देखने को मिलता है। और एयर फाइबर की बात करूं, यहाँ पर आपको हजार रुपए Installation के लिए भी भरने पड़ सकते हैं अगर आप यहाँ पर छह मंथ का कराते हैं। ये आपको Jio Fiber के अंदर भी देखने को मिलता है। अगर आप यहाँ पर इसका बंडल पैक कराते हो तो यहाँ पर जो आपके हजार रुपए है ये भी यहाँ पर माफ हो जाते हैं। थर्ड प्लान्स, अभी बात करते हैं दोनों के प्लान्स के बारे में। तो दोनों के अंदर आपको 30 एमबीपीएस से लेकर ही 1 जीबीपीएस तक के Plan देखने को मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Jio Fiber के प्लान्स के बारे में। फर्स्ट Plan आपको तीन सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी का देखने को मिलेगा, 30 एमबीपीएस की Speed देखने को मिलेगी, अनलिमिटेड आपको इंटरनेट देखने को मिलेगा और कोई भी ओटीटी का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। सेकंड Plan आपको 699 का देखने को मिलेगा, यहां पर आपको 100 एमबीपीएस की Speed देखने को मिलेगी जो कि एक मंथ के लिए होने वाली है। थर्ड Plan आपको हजार रुपए का देखने को मिलेगा, डेढ़ सौ एमबीपीएस की Speed देखने को मिलेगी और 16 ओटीटी का सपोर्ट देखने को मिलेगा और अनलिमिटेड इंटरनेट और वॉइस कॉलिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ये काफी अच्छा रिचार्ज हो जाता है। इसका जो लास्ट रिचार्ज है ये आपको एक जीबीपीएस का देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी आपको 15-16 ओटीटी देखने को मिलते हैं, यानी कि ये भी काफी ज्यादा बढ़िया होने वाला है। Jio Fiber के अंदर आपको एक और बेनिफिट देखने को मिलता है, जो उसके पोस्टपेड के रिचार्ज हैं वो अलग होने वाले हैं। ये वाले जो मैंने रिचार्ज बताई ये प्रीपेड के होने वाले हैं। साथ ही में इसका जो लाइट Plan देखने को मिलता है ये और भी ज्यादा सस्ता देखने को मिलता है, बट वहां पर आपको सिर्फ 10 एमबीपीएस ही देखने को मिलता है, बट वो भी काफी टाइम में काफी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। एयर फाइबर के Plan की बात करें तो पांच सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी का आपको पहला Plan देखने को मिलने वाला है। 30 एमबीपीएस की Speed आपको देखने को मिलेगी, 14 ओटीटी का सपोर्ट देखने को मिलेगा, साढ़े पांच सौ आपको टीवी के चैनल देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको सेटअप बॉक्स का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है और यहाँ पर आपको टीवी का रिमोट भी देखने को मिलेगा। तो ये एक काफी बढ़िया बात हो जाती है, आपको अलग से रुपए भरने पड़ते हैं Jio Fiber के अंदर। सेकंड Plan आपको आठ सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी का देखने को मिलेगा, सौ एमबीपीएस की Speed देखने को मिलने वाली, अनलिमिटेड इंटरनेट देखने को मिलेगा। सभी के अंदर आपको अनलिमिटेड इंटरनेट ही देखने को मिलता है। यहाँ पर भी आपको साढ़े पांच सौ चैनल का सपोर्ट देखने को मिलेगा, चौदह ओटीटी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। थर्ड Plan यहाँ पर आपको ग्यारह सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी का देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर भी आपको सौ एमबीपीएस का सपोर्ट देखने को मिलेगा, बट यहाँ पर आपको सोलह ओटीटी का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा कमाल के होने वाले हैं। साढ़े पांच सौ चैनल का सपोर्ट देखने को मिलेगा, अनलिमिटेड इंटरनेट देखने को मिलेगा और लगभग आपको सेम बेनिफिट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको काफी सारे और Plan भी देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर आपको तीन सौ एमबीपीएस, पांच सौ एमबीपीएस और वन जीबीपीएस की Speed देखने को मिलती है, जो कि चार हजार का होने वाला है वन जीबीपीएस का एक मंथ के लिए। बट एक दिक्कत यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है, ये Plan आपको सिर्फ सिक्स मंथ और बारह मंथ की वैलिडिटी के अंदर ही देखने को मिलते हैं, यानी कि आपको ये दो का ही करवाना पड़ेगा, आपको पूरे रुपए छह मंथ के या फिर एक साल के भरने पड़ेंगे। बट Jio Fiber के अंदर आप एक मंथ का भी करवा सकते हैं। फोर प्रॉब्लम्स, अभी बात करते हैं Jio Fiber और एयर फाइबर की क्या प्रॉब्लम आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Jio Fiber की प्रॉब्लम के बारे में। तो इसको आप पोर्ट नहीं कर सकते हो, साथ ही में अगर आप कोई सेटअप बॉक्स लेना चाहते हो या फिर उसका रिचार्ज करना चाहते हो तो आपको अलग से रुपए भरने पड़ेंगे, या फिर आपके Plan को अपग्रेड करना है तो उसके अलग से रुपए होने वाले हैं। सारी सुविधा आपको एक ही बार में देखने को नहीं मिलती है। अगर एयर फाइबर की प्रॉब्लम की बात करें तो ये भी पोर्टेबल नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको आउटडोर यूनिट देखने को मिलेगी, तो ये एक दिक्कत हो जाती है। साथ ही में यहाँ पर आपको सिर्फ दो वैलिडिटी के ही Plan देखने को मिलते हैं, जो कि छह मंथ या फिर बारह मंथ के होने वाले हैं, यानी कि आपको ज्यादा रुपए एक ही बार में खर्च करने पड़ेंगे। Jio AirFiber के अंदर आपको Speed की भी दिक्कत रह सकती है, क्योंकि ये यहाँ पर फाइव जी नेटवर्क के ऊपर काम करने वाला है, बट आउटडोर यूनिट होने से हो सकता है कि आपको अच्छी Speed देखने को मिले। फाइव बेनिफिट्स अभी जानते हैं Jio Fiber और एयर फाइबर के क्या बेनिफिट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले बात करते हैं Jio Fiber के बेनिफिट के बारे में। तो यहाँ पर आप सिंगल मंथ का रिचार्ज करवा सकते हो, तीन मंथ का करवा सकते हो, एक साल का करवा सकते हो, छह मंथ का करवा सकते हो, तो ये आपकी मर्जी होने वाली है। Jio Fiber के अंदर आपको डाउनलोड और अपलोड की काफी अच्छी Speed देखने को मिलेगी, जितना वो बोलेंगे उतनी ही Speed आपको देखने को मिलेगी, उससे कम की आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपका यूज सिर्फ इंटरनेट है तो आपके लिए काफी अच्छा बढ़िया होने वाला है। ये काफी ज्यादा बढ़िया भी है, क्योंकि इसी के साथ आपको बैकअप Plan भी देखने को मिलते हैं, जो कि सिर्फ 198 का देखने को मिलेगा। इसके पोस्ट पेड भी देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर एयर फाइबर के बेनिफिट की बात करें तो ये आपके काफी सारे रुपए बचाने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ छह सौ रुपए स्टार्टिंग से ही ओटीटी का सपोर्ट देखने को मिलेगा, टीवी चैनल का सपोर्ट देखने को मिलेगा और अनलिमिटेड फाइव जी इंटरनेट का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। इसी के अलावा अगर आपके एरिया के अंदर आपको कोई भी फाइबर देखने को नहीं मिलता है या फिर आप गाँव में रहते हो जहां पर वायर नहीं आ सकती है, आपके लिए काफी ज्यादा बढ़िया रहने वाला है। अभी जानते हो वर्डिक्ट के बारे में, Jio Fiber या फिर एयर फाइबर, इन दोनों में से कौन सा बढ़िया है। अगर आपको मनी सेव करनी है, ओटीटी यूज करने हैं, टीवी चैनल यूज करने हैं सस्ते में, तो ये आपके लिए काफी ज्यादा बढ़िया रहने वाला है Jio AirFiber. बट यहाँ पर थोड़ी इंटरनेट की दिक्कत हो सकती है, Speed के अंदर दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। बट आप किसी ऐसे विलेज के अंदर रहते हो जहां पर आपको कोई भी वायर देखने को नहीं मिलती या फिर कोई भी वायर नहीं पहुंच सकती हो, तो आपके लिए एयर फाइबर काफी ज्यादा बढ़िया रहने वाला है। अदरवाइज आपको Jio Fiber ही बढ़िया देखने को मिलेगा। तो ये काफी कमाल की Speed देखने को मिलेगी, सस्ता भी देखने को मिलता है, बैकअप Plan के साथ आपको काफी सारे ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं। तो अगर आपकी एरिया के अंदर Jio Fiber अवेलेबल है तो आपके लिए यही बढ़िया रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको काफी सारी चीजें बढ़िया देखने को मिलेगी और काफी अच्छे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो कमेंट करके आप कुछ भी पूछ सकते हैं। Thanks for watching.